नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Pink Pigeon के बारे में, क्योंकि Pink Pigeon आजकल काफ़ी खबरों में है। कारण ये है कि यूनाइटेड किंगडम के क्विंट टाउन सेंटर ऑफ बरी में हाल ही में Pink Pigeon को देखा गया है। अब यहाँ पे काफ़ी कयास लगाए जा रहे हैं कि क्या ये इसका नेचुरल कलर है या फिर इसको कोई ना कोई डाई किया गया है, या फिर किसी ऐसे सब्सटेंस के ऊपर ये चल पड़ा या ऐसे सब्सटेंस से होते हुए ये निकला है जिसके वजह से इसका पूरा कलर पिंक हो गया। इससे पहले न्यूयॉर्क सिटी के मेडिसन स्क्वायर पार्क में भी इस प्रकार का बर्ड देखने को मिला है। तो एक्चुअल में यहाँ पे कयास तो बहुत लगाए जा रहे हैं कि हो सकता है इसके ऊपर डाई की हो, लेकिन Pink Pigeon असल में भी एग्जिस्ट करते हैं। तो आज हम देखेंगे कि Pink Pigeons का Natural Habitat क्या है, ये कहाँ पाए जाते हैं और क्या कारण है कि यूनाइटेड किंगडम और बाकी देशों में ये इक्का दुक्का दिखते रहते हैं। तो इसको विस्तार से हम कवर करने वाले हैं। इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एग्जाम्स में बनते हैं क्योंकि Pink Pigeon खबरों में है। तो wildlife, environment and ecology से रिलेटेड जो क्वेश्चन आएंगे उनमें हाई चांस है कि इससे कोई ना कोई सवाल बन सकता है क्योंकि ये अभी खबरों में है। और इस प्रकार की चीज़ें कुछ समय तक खबरों में रहती हैं फिर चले जाती हैं, तो इसलिए इनकी प्रोबेबिलिटी एग्जाम में आने की ज़्यादा होती है क्योंकि बहुत से लोग इन पर ध्यान नहीं देते हैं। तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब अवश्य करिएगा। Politics, economy, GK, geography, science, environment and ecology के तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। अब यहाँ पे कई ऐसी थ्योरीज लगाई जा रही हैं। एक तो आपको मैंने बताया कि नेचुरली भी Pink Pigeons पाए जाते हैं। नेसोनियस मायरी ये उन पिजन्स का नाम है जो नेचुरली Pink Pigeon पाए जाते हैं, लेकिन ये एक इंडेंजर्ड स्पीसीज़ है। ये स्पीसीज़ मुख्यतः mauritius में पाई जाती है। अब यहाँ पे ऐसे भी बातें कही जा रही हैं कि हो सकता है कि कुछ ऐसी डाई या ऐसी कुछ लिक्विड पिंक कलर की हो, वहाँ से यह पिजन गया हो और वो पूरा का पूरा उसके शरीर में लग गया हो, जिसकी वजह से वो पिंक दिख रहा है। इसके साथ साथ ऐसे भी कयास लगाए जा रहे हैं कि हो सकता है कि इन्होंने कोई ऐसी डाई, कोई ऐसा पॉल्यूटेंट जो टॉक्सिन है वो पी लिया हो, जिसकी वजह से उनका पूरा का पूरा कलर ही चेंज हो गया हो। लेकिन यहाँ बात यह है कि ये जो कोई भी केमिकल होगा जो बिल्कुल कलर ही चेंज कर देगा, ये काफ़ी पोटेंट केमिकल होगा, तभी ये ऐसा कोई कलर पूरी बॉडी का चेंज कर सकता है, ऐसे नहीं कर सकता। लेकिन यहाँ पे जो एक्चुअल रियलिटी है यूनाइटेड किंगडम की, वो शायद ये है कि यहाँ पे पिजन्स को डेलिबरेटली जानबूझ के डाई कर दिया जा रहा है। तो ऐसा एक केस निकल के भी आया था जहाँ पर एक व्यक्ति जिसने काफ़ी मतलब 20-25 पिजन्स पाले थे, तो उसने कहा कि मैं प्रीडेटर से अपने पिजन्स को बचाने के लिए अपने पिजन्स का कलर पिंक कर दे रहा हूँ, ताकि जो प्रीडेटर है, प्रीडेटर मतलब ऐसा कोई जानवर जो उनको मार सकता है, पिजन्स को खा सकता है, है ना, तो ऐसा कोई जानवर जो है उसकी नज़र में वो ना आए। मतलब ऑब्वियसली नज़र में तो आएगा, लेकिन वो क्योंकि नेचुरल कलर नहीं है उसका, तो शायद वो उसके ऊपर प्रहार ना करे। तो अपने पिजन्स को बचाने के लिए यहाँ पे कई ऐसे लोग हैं जो डाई कर रहे हैं। तो ज़्यादातर मीडिया पोर्टल्स में ही कहा जा रहा है कि यहाँ पर यूनाइटेड किंगडम में या इससे पहले न्यूयॉर्क में जो हमें Pink Pigeons देखने को मिले वहाँ पे डाई ही किया गया था।
लेकिन Pink Pigeon मैंने कहा कि नेचुरली भी एग्जिस्ट करते हैं, कहाँ पे? ज़्यादातर mauritius में करते हैं। अब देखिए जो Pink Pigeon की प्रजाति है ये नाइनटीन सेवेंटीज़ और नाइन्टीज़ में लगभग लगभग एक्सटिंक्ट हो चुकी है। अभी काफ़ी कम Pink Pigeons की पॉपुलेशन बची है। 1991 में ही ये ब्रिंक ऑफ एक्सटिंक्शन में थे, यानी एक्सटिंक्ट होने की कगार में थे, जब मात्र 10 इंडिविजुअल यानी 10 Pink Pigeon बचे थे। उसके बाद इनका नंबर इंक्रीज़ हुआ क्योंकि यहाँ पे इनको सेव करने के, प्रोटेक्ट करने के एफर्ट्स जो हैं वो लगाए गए और इसमें मुख्य भूमि निभाता है डुरेल wildlife कंजर्वेशन ट्रस्ट, जिसने 1977 से Pink Pigeons को प्रोटेक्ट करने की और दोबारा उनकी जो पॉपुलेशन है उसको इंक्रीज़ करने का काम शुरू किया है। ये जो स्पीसीज़ है ये एंडेमिक है mauritius के मैस्करीन आइलैंड। तो mauritius नाम के देश है जहाँ पे मैस्करीन आइलैंड पाया जाता है, वहाँ की ये एंडेमिक है। एंडेमिक का मतलब है कि ये ज़्यादातर वहीं पे पाई जाती है और ये जो स्पीसीज़ है ये माइग्रेटरी नहीं है। अब यहाँ पे ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है क्योंकि ऐसा भी हो सकता है कि mauritius से ये जो स्पीसीज़ है ये माइग्रेट होके यूके पहुँची हो या फिर यूएस या बाकी देशों में पहुँची हो, जहाँ पर भी ये देखने को मिले हैं। लेकिन wildlife के जो इंथुसियास्ट हैं या जो wildlife को जानते हैं, पढ़ते हैं, उन सब का ये मानना है कि ये पॉसिबल नहीं है। क्यों? क्योंकि ये जो स्पीसीज़ है ये माइग्रेटरी नहीं है। माइग्रेटरी का मतलब होता है कि ये पॉइंट ए से पॉइंट बी में नहीं जाती है। जैसे बहुत से बर्ड्स हैं जो सीज़न के हिसाब से एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट में जाते हैं, लेकिन ये माइग्रेटरी नहीं है। तो इसलिए ये रेयर चांस है कि ये mauritius से निकल के यूके या बाकी देशों में जाए। तो इसलिए ये थ्योरी फिट बैठ रही है कि ये जो Pink Pigeons देखने को मिल रहे हैं इनको कलर किया गया है और काफ़ी ऐसे केस पहले निकल के आए हैं जहाँ पे लोग पकड़े गए और उन्होंने कहा कि हमने अपने पिजन्स को कलर किया ताकि प्रीडेटर्स से बचाया जा सके। मगर Pink Pigeons की असली प्रजाति भी है, एक्चुअल में भी ये पाए जाते हैं और ज़्यादातर mauritius में पाए जाते हैं। mauritius के मैस्करीन आइलैंड्स में ये पाए जाते हैं। ये जो स्पीसीज है ये माइग्रेटरी नहीं है, माइग्रेशन नहीं करता है। इनका जो ब्रीडिंग सीजन होता है वो अगस्त से सितंबर के बीच में होता है। मेटिंग जो है वो जनरली मोनोगैमस होती है। मोनोगैमस का मतलब क्या है कि एक ही पार्टनर रहता है, मल्टीपल पार्टनर्स नहीं होते हैं। ये नहीं है कि आज एक के साथ शादी की मतलब बच्चे की या फिर दूसरे के साथ फिर तीसरे का, ऐसा नहीं होता है। ये मोनोगैमस होते हैं, जिसके साथ भी शादी करते हैं उसके साथ उम्र भर का जो साथ है वो निभाते हैं। और यहाँ पे जो मेल होता है, जो मर्द होता है, वो उसका लाइफ स्पैन थोड़ा ज़्यादा होता है, जो महिला होती है उसकी लाइफ स्पैन थोड़ी कम होती है। तो यहाँ पे आपने देखा कि ये mauritius के ज़्यादातर मैस्करीन आइलैंड में पाए जाते हैं, माइग्रेटरी नहीं होते हैं। ब्रीडिंग सीजन अगस्त से सितंबर होता है और जो मेटिंग है वो कैसी होती है, मोनोगैमस होती है। अब यहाँ पे इनके एक्सटिंक्ट होने का क्या कारण है? देखिए सबसे बड़ा कारण है इनके हैबिटेट की डिग्रेडेशन। अब मुख्यतः ये फॉरेस्ट एरियाज में पाए जाते हैं जहाँ पे बेस्ट जोग्राफिकल कंडीशंस हैं, जहाँ पे सर्वाइव कर सकते हैं। धीरे धीरे इनके जो हैबिटेट है वो डिग्रेड होता जा रहा है, फिर काफ़ी प्रीडेटर्स वहाँ पे इंट्रोड्यूस होते जा रहे हैं जहाँ पे ये रह रहे हैं। और जो wildlife डिजीजेज हैं वो भी एक बहुत बड़ा कारण है, बहुत बड़ा थ्रेट है जो Pink Pigeons की सर्वाइवल को और ज़्यादा मुश्किल बना रहा है। कई ऐसी बीमारियां इनको लग जा रही हैं जिसकी वजह से ये मर जा रहे हैं। अब देखो जैसे हमने कहा कि हैबिटेट की डिग्रेडेशन हो रही है, आज के समय mauritius में मात्र 2% नेटिव फॉरेस्ट ही हैं जो बचे हैं, बाकी सारे डिस्ट्रॉय हो चुके हैं या फिर अनसस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए उनको डिस्ट्रॉय किया गया है डिलिबरेटली। तो इस प्रकार से आप समझ रहे हो कि धीरे धीरे इनका जो नेचुरल हैबिटेट है उसकी डिग्रेडेशन हो रही है, वो कम होता जा रहा है। और जैसे ही कम होता जाएगा वैसे आप सब जानते हैं कि कंपटीशन विद इन स्पीसीज कंपटीशन बढ़ जाता है। जब आपके पास नेचुरल संसाधन कम हो जाते हैं तो स्पीसीज़ में कंपटीशन बढ़ जाता है और वहाँ पे फिर डार्विन की थ्योरी आती है सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो जो फिट होगा वो तो जी लेगा, जो लड़ सकता है, जो बेचारा नहीं लड़ सकता है फिर उसको मरना पड़ेगा। तो इस प्रकार से इनकी जो पॉपुलेशन है वो कम होती जा रही है। फिर एक मुख्य और चैलेंज जो है वो है प्रीडेटर्स। कई ऐसे वहाँ पे प्रीडेटर्स इंट्रोड्यूस किए जा चुके हैं, कई ऐसे जीव जंतु हैं जो इन Pink Pigeons को खा ले रहे हैं, उससे भी इनकी जो पॉपुलेशन है वो कम हो रही है। अब यहाँ पे mauritius जो है वो इनको कंजर्व करने का काम भी कर रहा है, लोगों को अवेयर करने का काम भी कर रहा है। काफ़ी पोस्टेज स्टैम्प्स भी जो mauritius है उसने पब्लिश किए हैं जो कि Pink Pigeon को डिपिक्ट करता है, मतलब ऐसी पोस्ट वहाँ पे Pink Pigeon की फ़ोटो आपको देखने को मिलेगी। अब हम बात कर रहे हैं mauritius की, तो कुछ इंपॉर्टेंट जीके फैक्ट्स mauritius से रिलेटेड देख लेते हैं। ये है अफ्रीका, ये जो आपको सामने दिख रहा है ये हमारा अफ्रीकन कॉन्टिनेंट है। यहाँ पे छोटा सा ये डॉट जो आपको दिख रहा है ये है mauritius. ये एक बहुत ही छोटा आइलैंड नेशन है। इसका ऑफिशियल नाम है Republic of Mauritius. Republic of Mauritius कुछ आइलैंड्स का ग्रुप है जिसमें आइलैंड ऑफ रॉड्रिग, आगालेगा, सेट ब्रैंडन आते हैं। इसके साथ साथ दो और आइलैंड टेरिटरीज हैं जो कि डिस्प्यूटेड हैं, उनके बीच में डिस्प्यूट चल रहा है। ये जो आइलैंड्स हैं ये काफ़ी यंग आइलैंड्स हैं, यानी कि ये 9 मिलियन ईयर्स अगो बने थे। अब मतलब अब वैसे तो काफ़ी पुराने हैं लेकिन बाकियों के कंपैरिजन में काफ़ी नए हैं। क्या कारण है इन आइलैंड्स के बनने का? अंडर वाटर जो वोल्केनोज होते हैं, जो पानी के नीचे वोल्केनोज पाए जाते हैं, उनसे लावा बाहर निकला, लावा बाहर निकला और उससे फिर वो जब सूख गया, जब ठंडा हो गया तो धीरे धीरे उसने आइलैंड की शेप ले ली। तो ये जो आइलैंड्स बने हैं ये 9 मिलियन ईयर्स अगो बने हैं, रिलेटिवली यंगर हैं। उनका कारण क्या है, जो अंडर वाटर वॉल्केनो है उनका जो लावा बाहर आया, फिर वो ठंडा हुआ और धीरे धीरे उसने आइलैंड्स की शेप बना दी। देखिए पूरा आइलैंड जो है mauritius का, इसका टोटल एरिया 2040 स्क्वायर किलोमीटर है और ये वर्ल्ड का वन सेवेंटियथ लार्जेस्ट नेशन इसे बनाता है। तो ये 170वां लार्जेस्ट नेशन है पूरी दुनिया का। अगर हम इसकी एग्जैक्ट लेंथ और ब्रेड्थ की बात करें तो 45 किलोमीटर वाइड है ये और 65 किलोमीटर लॉन्ग है ये। देखिए जो mauritius का आइलैंड है ये चारों तरफ से डोरमेंट वॉल्केनो से घिरा हुआ है, रिंग ऑफ डोरमेंट वॉल्केनो से घिरा हुआ है। यहाँ आपको काफ़ी स्ट्रीम्स देखने को मिलेंगी, वाटरफॉल्स देखने को मिलेंगे, चारों डायरेक्शंस में रिवर्स आपको देखने को मिलेंगी। mauritius जो है वहाँ पे पूरे के पूरे अफ्रीका में हाईएस्ट ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, एच डी आई है, जो U N D P United Nation Development Programme देता है। तो इनके पास हाईएस्ट रैंक है पूरे अफ्रीका में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स का। सबसे पहले mauritius को अरब सेलर्स ने डिस्कवर किया था 975 में और तब इस आइलैंड का नाम था दीना आरोबी। फिर इसका काफ़ी सेंचुरीज़ के बाद नाम mauritius रखा गया है जब डच स्क्वाड्रन यहाँ पे पहुँचा ग्रैंड पोर्ट में 1598 में। वहाँ पे इन्होंने इसका नाम mauritius दिया अपने प्रिंस मोराइस वैन नसाउ, जो कि स्टैट होल्डर था डच रिपब्लिक का, जो उनका प्रिंस था बेसिकली, उसका नाम था मोराइस वैन नसाउ, तो उसके नाम पे इन्होंने नाम रखा mauritius. पहले इसका नाम दीना अरूबी था। काफ़ी सदियों के बाद इसका नाम mauritius रखा गया। समय के साथ साथ mauritius के ऊपर तीन देशों ने राज किया है, नीदरलैंड्स ने, फ्रांस ने, ग्रेट ब्रिटेन ने। 1968 में इसे इंडिपेंडेंस मिली थी और तब से ये इंडिपेंडेंट ही है। देखिए, फ्रेंच ईस्ट इंडिया कंपनी का जब यहाँ रूल था तब उन्होंने यहाँ पर शुगर केन प्लांटेशन को शुरू किया, जो कि काफ़ी सिग्निफिकेंट कंट्रीब्यूटर है इनकी इकोनॉमी का। देखिए, ये जो शुगर केन प्लांटेशन थी इसका काम मुख्यतः स्लेव्स के द्वारा कराया जाता था। 1835 में जब एबोल्यूशन हो गई स्लेवरी की, तब जो ब्रिट्स थे, जो अंग्रेज थे, उन्होंने काफ़ी भारतीयों को बाहर से उठा के mauritius में जाके फेंक दिया कि जाओ भैया यहाँ पे काम करो। तो आज उनके जो डिसेंडेंट्स हैं वो लार्जेस्ट कम्युनिटी है mauritius में। अब इस आइलैंड में 1.2 मिलियन से ज़्यादा लोग रहते हैं, जिसकी वजह से इसकी पूरे अफ्रीका में हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी है। पूरे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पॉपुलेशन डेंसिटी mauritius की है। इस आइलैंड की खासियत यह है कि यहाँ पे महिलाएं ज़्यादा हैं पुरुषों के कंपैरिजन में, जो यहाँ की हेल्दी जेंडर रेशो को बताता है। mauritius जो है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉपिंग पॉइंट था जब पुराने समय में ट्रेड रूट्स हुआ करते थे और यूरोप से जब ट्रेडर चला करते थे, तो जो mauritius है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्टॉपिंग पॉइंट था। लेकिन उसके बाद जब सुएज कैनाल की ओपनिंग हुई 1869 में, तो उसके बाद फिर इसकी जो इंपॉर्टेंस है as a stopping point on the trade routes वो कम हो गई। 90% से ज़्यादा मॉरिटियन पॉपुलेशन जो है वो लिटरेट है, पढ़ी लिखी है। यहाँ की जो लाइफ एक्सपेक्टेंसी है वो 75 ईयर्स है। mauritius इकलौता अफ्रीकन नेशन है जहाँ पे हिंदुइज्म, हिंदू धर्म जो है वो डोमिनेंट रिलीजन है। इंग्लिश और फ्रेंच ये दो वाइडली स्पोकन लैंग्वेजेस हैं इस आइलैंड में, लेकिन जो लोकल हैं वो मॉरिटियन क्रियोले, ये एक यूनिक लैंग्वेज है जहाँ पर आपको फ्रेंच और कुछ अफ्रीकन लैंग्वेज का इन्फ्लुएंस देखने को मिलेगा, मॉरिटियन क्रियोले। तो जो कुछ लोकलाइट्स हैं वो इसमें भी बातचीत करते हैं। मॉरिटियन जो है इनका पॉपुलर नेटिव म्यूज़िक भी है, डांस स्टाइल भी है जिसको सेगा म्यूज़िक बोलते हैं, और इसका जो ओरिजिन है ये स्लेव पॉपुलेशन से है। जब मैंने आपको बताया कि वहाँ पे स्लेव्स पकड़ के डाल दिए जाते थे गोरों के द्वारा कि यहाँ पे काम धंधा करो। अब यहाँ पे जो गाने हैं ये क्रियोले जो लैंग्वेज हमने देखी, जहाँ पर फ्रेंच और कुछ अफ्रीकन लैंग्वेजेस का इन्फ्लुएंस आपको देखने को मिलता है। ये जो सेगा म्यूजिक है इसमें जो सॉन्ग्स है वो उसी लैंग्वेज में गाए जाते हैं जब नाचा जाता है। और जो डांसर होते हैं वो कभी भी अपने फीट्स का जो कांटेक्ट होता है वो ग्राउंड से नहीं छोड़ते हैं। ये खासियत है इनके डांस की। अब यहाँ पर जैसे मैंने कहा कि इंडियंस की काफ़ी प्रेजेंस है, काफ़ी भारतीय आपको यहाँ देखने को मिलेंगे। ये ये कारण है कि यहाँ पे भोजपुरी जो है वो भी एक नेटिव लैंग्वेज है, जो साइजेबल चंक है मॉरिशियंस का, जो काफ़ी mauritius में ऐसे लोग रहते हैं जो भोजपुरी बोलते हैं। और यहाँ पर भोजपुरी म्यूज़िक भी काफ़ी सुना जाता है लोगों के द्वारा। यहाँ पर आपको एक भोजपुरी बैंड भी देखने को मिलेगा, द भोजपुरी बॉयज़ उस बैंड का नाम है। mauritius का जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट है वो स्टूडेंट्स के लिए, सीनियर सिटीजन्स के लिए और जो पीपल्स विद डिसेबिलिटीज़ हैं जिनको हम विकलांग कहते हैं उनके लिए भी फ्री है। कुछ इस प्रकार का नेशनल फ्लैग है mauritius का। यहाँ पे आपको फोर बैंड्स देखने को मिलेंगे, जैसे आप देख सकते हैं रेड, ब्लू, येलो और ग्रीन। ये चारों अपने अपने एक अलग चीज़ें सिंबलाइज करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रेड की। रेड सिंबलाइज करता है ब्लड शेड, जो कि स्लेवरी को एबॉलिश करने के लिए हुआ है और जो इंडिपेंडेंस को अटेन करने के लिए, मतलब आज़ादी के लिए जो खून बहाया गया या जो स्लेवरी थी उसको ख़त्म करने के लिए जो खून बहाया गया उसको सिंबलाइज करता है ये रेड कलर। ये बात करता है ब्लड शेड की, खून भी लाल होता है, ये भी लाल है। फिर आता है ब्लू। ब्लू सिंबलाइज करता है वास्ट और माइटी इंडियन ओशियन को, जो कि mauritius को सराउंड करता है। तो मैंने आपको पहले भी बताया कि ये चारों तरफ से ओशियन से घिरा हुआ है। तो ये जो माइटी इंडियन ओशियन है जो पूरे के पूरे mauritius को सराउंड कर रहा है उसको सिंबलाइज करता है ये ब्लू। तो ये किसकी बात कर रहा है? ओशियन की। फिर आता है येलो। येलो सिंबलाइज करता है bright and shining future ahead, कि हम काम करेंगे, मेहनत करेंगे और हमारा जो भविष्य है वो काफ़ी ब्राइट है, काफ़ी शाइन है। तो येलो बात करता है ब्राइट फ्यूचर की। और फिर आता है ग्रीन, जो कि लश ग्रीन वेजिटेशन जो है इस आइलैंड की उसे बताता है। तो ये किसे बता रहा है? ग्रीन वेजिटेशन की। तो ये मतलब है इन चार कलर्स का mauritius के फ्लैग में। सबसे पहले रेड जो बात करता है ब्लड शेड की, जो एबोल्यूशन के समय हुआ, आज़ादी की लड़ाई के समय हुआ। ब्लू जो है वो बात करता है जो माइटी इंडियन ओशन mauritius को सराउंड करता है उसकी। येलो बात करता है ब्राइट और शाइनिंग फ्यूचर का, जो मेहनत करके यहाँ के लोग आने वाले समय में इनका जो फ्यूचर है वो ब्राइट करेंगे और शाइन करेगा इनका फ्यूचर, उसको बताता है। और फिर आता है ग्रीन, जो कि लश ग्रीन वेजिटेशन को बताता है आइलैंड की। यहाँ पे जैसे हमारे भारत में महात्मा गांधी बहुत इंपॉर्टेंट हैं, महात्मा गांधी वैसे भी हमारे देश के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हम इन्हें फादर ऑफ नेशन कहते हैं। और इसके साथ साथ जो महात्मा गांधी हैं वो एग्जामिनेशन के लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इससे काफ़ी सवाल बनते हैं। तो इसलिए महात्मा गांधी जैसे ऊपर सारे रिलेटेड एम सी क्यूज़ को मैंने एक अलग वीडियो में कवर किया है। उस वीडियो को अगर आपने देख लिया तो शायद ही ऐसा कोई क्वेश्चन है जो आप महात्मा गांधी से रिलेटेड एग्जामिनेशन में गलत कराए, चाहे आप किसी भी एग्जाम के लिए जाएँ, क्लर्क से लेकर upsc तक, उस वीडियो को ज़रूर देख के जाएँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। अब महात्मा गांधी की बात क्यों आई? क्योंकि जैसे महात्मा गांधी भारत के लिए इम्पोर्टेंट है, वैसे ही एक व्यक्ति है जो mauritius के लोगों के लिए इम्पोर्टेंट है, उनका नाम है सर सीवूसागर राम गुलाम। इनको फादर ऑफ द नेशन भी बोला जाता है mauritius का। काफ़ी अपना इंपॉर्टेंट पाइवोटल रोल इन्होंने प्ले किया mauritius के फ्रीडम स्ट्रगल में और इसीलिए इनको father of the nation Mauritius में कहा जाता है। देखिए 2017 में दुनिया के मात्र चार देशों में एक देश mauritius था जिसमें बेचारे में कोई डोमेस्टिक या इंटरनेशनल कन्फ्लिक्ट नहीं है। मतलब ना तो इस बेचारे देश की बाकी किसी और देश के साथ लड़ाई झगड़ा या कोई दिक्कत है, ना ही अपने घर में यहाँ पे लोगों के बीच में कोई लड़ाई झगड़े हैं। जैसे भारत में चलते रहते हैं ना, कभी भारत के किसी एक टुकड़े को किसी को अलग करके नया देश बनाना है, कभी दूसरे को अलग देश बनाना है ना, फिर कभी यहाँ पे नक्सलिज्म है, कभी माओवाद है, कोई क्या मतलब क्या नहीं है भारत में, हर चीज़ है।
इंटरनल कन्फ्लिक्ट इतने हमारे कि अगर ऊपर से लेकर नीचे तक तुम जाओ तो कन्फ्लिक्ट ही कन्फ्लिक्ट मिल रहे हैं। और फिर हमारे इंटरनेशनल कन्फ्लिक्ट भी हैं, पाकिस्तान के साथ है, चाइना के साथ है, आजकल नया नया कनाडा के साथ चला हुआ है। लेकिन mauritius उन चार में से एक देश था 2017 में जिस बेचारे का ना कोई इंटरनेशनल कन्फ्लिक्ट चला हुआ ना कोई डोमेस्टिक कन्फ्लिक्ट चला हुआ, ठीक है। किसी नेबरिंग कंट्री के साथ इस बेचारे का कोई भी डिस्प्यूट, किसी भी प्रकार का जो कन्फ्लिक्ट है वो नहीं है। तो काफ़ी पीसफुल लोग हैं यहाँ पे। mauritius का इतना पीसफुल एटमॉस्फेयर है कि यहाँ पे आपको कोई स्टैंडिंग आर्मी भी देखने को नहीं मिलेगी। अब एक लेजेंडरी अमेरिकन राइटर हुए मार्क ट्वेन, इन्होंने एक बार कहा था कि Mauritius was made first and then heaven and heaven was copied after Mauritius. उन्होंने कहा कि पहले mauritius को बनाया गया था, उसके बाद हेवन या स्वर्ग को बनाया गया था, और इवन जब स्वर्ग को बनाने की बात हुई तो उन्होंने भी mauritius को कॉपी किया। तो ये मतलब सॉर्ट ऑफ अप्रिशिएशन है mauritius की, इसकी तारीफ़ की गई है यहाँ पे legendary American writer Mark Twain के द्वारा। आयरनिकली नेशनल फुटबॉल टीम जो है mauritius की, उसका नाम था डोडोज है। अब डोडो जो है वो एक बर्ड होता है वैसे, जो मतलब जिसको मतलब ऐसे कहा जाता है कि स्लम्बर या लेथर्जी के साथ उसको एसोसिएट किया जाता है। अब देखिए mauritius जो है ये एक ओनली नॉन हैबिटेट है फ्लाइटलेस डोडो बर्ड का। तो ये बर्ड जो है ये फ्लाइटलेस है और ये लगभग लगभग अब एक्सटिंक्ट हो चुका है। जैसे हमने pinkpigeon देखा वैसे ही डोडो बर्ड है जो कि एक्सटिंक्ट हो चुका है, लेकिन इकलौता जो नॉन हैबिटेट है वो mauritius ही है। तो इसलिए mauritius के लोगों को, सरकारों को इस बात को समझना चाहिए कि भाई तुम्हारे यहाँ पे जो फॉरेस्ट हैं या तुम्हारे यहाँ पे जो लश ग्रीन आपका एनवायरनमेंट है वो इतना ज़बरदस्त है कि पूरी दुनिया के कई ऐसे एक्सटिंक्ट स्पीसीज़ हैं जो दुनिया में कहीं देखने को नहीं मिलेंगे, वो तुम्हारे यहाँ देखने को मिल रहे हैं। इसलिए इनको कंजर्व करो, प्रोटेक्ट करो। भाई क्या कर रहे हो, समझ रहे हो। अब देखो ये बर्ड जो है ये फ्लाइटलेस है, यानी ये उड़ नहीं पाता, तो इसलिए ये जो प्रेडेटर्स थे इनसे बचा रहता था। लेकिन धीरे धीरे फिर यहाँ पे जैसे ही सेलर्स आने लगे और काफ़ी ह्यूमन बींग्स आने लगे तो इन्होंने मीट के लिए डोडो को मारना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से इसकी पॉपुलेशन कम हो गई। इसके साथ साथ रोडेंट्स हैं, प्राइमेट्स हैं, जिन्होंने डोडोज़ के एग्स को खाना शुरू कर दिया, उनको डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया। तो ये दो मुख्य कारण हैं, ह्यूमन बींग्स और बाकी रोडेंट्स और प्राइमेट्स। ह्यूमन बींग्स ने अपने मीट के लिए डोडोज़ को मार कर खाना शुरू कर दिया और जो रोडेंट्स और प्राइमेट्स हैं उन्होंने भी उनके डोडोज़ के एग्स को खाना शुरू कर दिया या फिर उन्हें डिस्ट्रॉय करना शुरू कर दिया, जिसकी वजह से डोडो बर्ड की जो पॉपुलेशन है वो काफ़ी कम हो गई। एंटायर डोडो पॉपुलेशन जो है वो एक सेंचुरी में ही वाइप आउट होगी। ये एक बहुत ही मतलब अनफॉर्चुनेट सी चीज़ है। अब देखिए जो रेयरेस्ट बर्ड होता है, जैसे हमने कहा pinkpigeon, वो भी lush green forest of Mauritius में ही पाया जाता है। mauritius को एक डिकेड में तीन बार वर्ल्ड का लीडिंग आइलैंड डेस्टिनेशन अवार्ड भी मिल चुका है। थर्ड लार्जेस्ट नेटवर्क है यहाँ पे कोरल रीफ्स का, जो कि स्कूबा डाइवर्स के लिए इसको पैराडाइज बनाता है। बेस्ट ट्रैवल डेस्टिनेशन है ये वर्ल्ड की हनीमून के लिए। काफ़ी कपल्स यहाँ हनीमून मनाने के लिए जाते हैं। यहाँ पे विंटर हॉर्स रेसिंग काफ़ी फेमस है इस आइलैंड में और यहाँ पे काफ़ी लोग विंटर हॉर्स रेसिंग को देखने के लिए आते हैं। तो ये था इस लेक्चर का एनालिसिस। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो।
यहाँ पे हमने बात की कि pinkpigeon क्यों खबरों में है, फिर pinkpigeon का नेचुरल हैबिटेट कहाँ है, mauritius में। और क्योंकि mauritius में pinkpigeon का नेचुरल हैबिटेट है तो mauritius से रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट फैक्ट्स थे वो भी हमने कवर किए, क्योंकि एज एन इंडियन भी हमें पता होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी इंडियन पॉपुलेशन है। और वैसे भी mauritius में इस समय जो प्राइम मिनिस्टर भी बने हैं वो भी इंडियन ओरिजिन के हैं। कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कौन है, ये आपके लिए होमवर्क है। तो बिना सर्च किए अगर आपको पता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए, नहीं पता है तो डिस्क्रिप्शन में मैं इस सवाल का जवाब दे दूंगा। आपने यहाँ तक वीडियो देखी इसलिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। पॉलिटिक्स, इकोनॉमी, जीके, ज्योग्राफी, साइंस, environment and ecology के तमाम वीडियोस को देखने के लिए एक बार हमारी प्लेलिस्ट को जरूर चेक करिएगा। बाकी आप हमारे चैनल में जाके बाकी वीडियोस को भी चेक कर सकते हैं। मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट और करंट अफेयर रिलेवेंट वीडियोज़ बनाता हूँ एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव से जो इंपॉर्टेंट होती हैं। जीके करंट अफेयर की ऐसी वीडियोज़ को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बगल में जो बेल आइकन है उसको भी दबा दीजिएगा। हमें आपके सपोर्ट की ज़रूरत है। अगर आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ हमें सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, और अगर आपको कोई कमी भी लगी होगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हम डेफिनेटली आपके क्रिटिसिज्म को या आपकी जो भी इम्प्रूवमेंट्स के लिए आपके जो सजेशंस होंगे उनको हम एक्सेप्ट करेंगे और अपने आप को इम्प्रूव करेंगे और अच्छे से अच्छा कंटेंट आप तक लेकर आएंगे। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।